Hello students, welcome to the Rajendra Samrat academy. एक बार फिर से हम nios का चैप्टर 17 लेके हाजिर हैं। भारत एक कल्याणकारी राज्य, जो अभी तक लगातार सीरीज चल रही है। अभी हमने लास्ट वीडियो आपको 16 चैप्टर दिया था, मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य और <clears throat> अधिकार। अब उसके बाद एक और चैप्टर है 17 चैप्टर जो आपका है बुक का, सोशल का, भारत एक कल्याणकारी राज्य। भारत एक कल्याणकारी राज्य कैसे है, इसके बारे में हम इसमें डिस्कस करेंगे, इसके बारे में हम इसको पढ़ेंगे, समझेंगे, आपको समझाने की और कोशिश करेंगे सिंपल शब्दों में। Okay, let's start the chapter. Bharat एक कल्याणकारी राज्य के रूप में वर्णन किया जाता है। भारत जो है इसे, भारत को एक कल्याणकारी राज्य के रूप में वर्णन वर्णित किया जाता है। इसीलिए प्रश्न उठता है कि कल्याणकारी राज्य होता क्या है। कल्याणकारी राज्य राज्य सरकार शासन की वह अवधारणा है जिसमें राज्य अपने, जिसमें जो राज्य है अपने नागरिकों के आर्थिक और सामाजिक हितों की रक्षा करता है तथा उन्हें बढ़ावा देता है। कल्याणकारी राज्य अवसरों की समानता तथा संपदा के समान वितरण पर आधारित होता है। इस व्यवस्था में नागरिक का कल्याण राज्य का उत्तरदायित्व होता है। कल्याणकारी राज्य से यही है कि सबको समानता दी जाए, हर अवसर की समानता दी जाए, सबको कार्य करने की समानता, जैसे काम है, व्यवस्था है, सारी चीज़ नागरिकों को एक समान ही मिलना चाहिए। इसमें अमीर गरीब या छोटी या बड़ी कास्ट का कोई वो नहीं रखना चाहिए। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अंतर्गत भारत के संविधान में लोगों के सामाजिक आर्थिक कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए विस्तृत प्रावधान है। सामाजिक और आर्थिक कल्याण सुनिश्चित करने के लिए इसमें क्या है, बहुत से प्रावधान दिए गए हैं। मौलिक अधिकार एक गारंटी के रूप में कार्य करते हैं कि सभी भारतीय नागरिक स्वतंत्रताओं और आधारभूत अधिकारों का उपभोग कर सकें। ये नागरिक स्वतंत्रताएं देश के किसी भी अन्य कानून की से श्रेष्ठ मानी जाती हैं। कह रहे कि ये जो स्वतंत्रता है ये अन्य मतलब देश के किसी भी कानून से क्या है, ये सर्वोपरि मानी जाती है, श्रेष्ठ मानी जाती है। कुछ मौलिक अधिकार उस इस प्रकार हैं। विधि के समक्ष समानता, विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, संगठन बनाने की स्वतंत्रता तथा शांतिपूर्ण सभा या सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, धार्मिक स्वतंत्रता तथा सभी नागरिक अधिकारों की रक्षा के लिए संवैधानिक उपचार का अधिकार। मतलब उन्हें अपना संगठन बनाने का स्वतंत्र स्वतंत्रता हो, शांतिपूर्ण सभा कर सकें, सम्मेलन कर सकें, धर्म <clears throat> स्वतंत्रता हो, धार्मिक वो अपने धर्म को मान सके, पूजा कर सके, जो भी नागरिक अधिकारों की संवैधानिक अगर उसमें नागरिक अधिकार में अगर कोई कमी आती है तो वो क्या करे, उसका उपचार करा सके कानून के थ्रू। इसके विपरीत नीति निर्देशक निर्देशक सिद्धांतों का उद्देश्य समाज के सभी वर्गों को सामाजिक आर्थिक न्याय प्रदान करना है। जो नीति निर्देशक <clears throat> सिद्धांत हैं, जो तत्व हैं, इसका कर्तव्य है कि लोगों को समानता प्रदान करे और सामाजिक आर्थिक न्याय प्रदान करे। अगला टॉपिक है राजनीतिक सिद्धांत। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। भारत के संविधान निर्माता जानते थे कि यदि सभी मौलिक अधिकारों की को पूरी तरह लागू भी कर दिया जाता है, तब भी भारत के लोगों को बिना सामाजिक आर्थिक अधिकार प्रदान किए भारत के लोकतंत्र के उद्देश्य को प्राप्त नहीं किया जा सकता। जानते थे अगर पूरे मौलिक अधिकार भी लागू कर दिया जाए तब भी इन्हें क्या है, सामाजिक जो <clears throat> आर्थिक मतलब सामाजिक आर्थिक अधिकार प्रदान ना किया जाए तब भी ये क्या है, बराबर नहीं होंगे। संविधान के भाग चार में नीति निर्देशक सिद्धांतों को शामिल कर संविधान निर्माताओं ने इस सिद्धांत के समर्थन <clears throat> सार्थक कदम उठाया। इसके लिए क्या है कि एक पॉजिटिव मतलब पॉइंट रखा कि इसके जो नीति निर्देशक तत्व हैं, जो सिद्धांत है, उनको शामिल किया। अब आते हैं जो ये नीति निर्देशक तत्व है वो है क्या, इसके बारे में देख लेते हैं। नीति निर्देशक सिद्धांतों की प्रमुख विशेषताएं। संविधान में नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड के संविधान तथा गांधी जी के दर्शन की प्रेरणा से शामिल किए गए हैं। आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक सिद्धांत इसमें इन्वॉल्व हुए हैं। ये राज्य के लिए दिशा निर्देश तथा न्याय संगत नहीं है। करें ये राज्य के लिए दिशा निर्देश या न्याय संगत नहीं है, अर्थात लागू ना होने पर न्यायालय में अपील नहीं की जा सकती। अगर ये लागू नहीं हुआ तो इसके लिए अपील नहीं की जा सकती। सिद्धांतों का उद्देश्य ऐसी परिस्थितियाँ पैदा कर, करना है जिसमें सभी नागरिक अच्छा जीवन व्यतीत कर सकें। इन सिद्धांतों का उद्देश्य भारत के सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना है। कह रहे हैं जो सम, जो नीति निर्देशक तत्व हैं, निदेशक सिद्धांत हैं, इनके लिए क्या है, समाज में आर्थिक और <clears throat> लोकतांत्रिक स्थापना करना, भारत में जो सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना है। नीति निर्देशक सिद्धांतों के प्रकार कितने प्रकार के होते हैं, इसको देखते हैं। संविधान में वर्णित नीति निर्देशक सिद्धांत विभिन्न प्रकार के हैं। इनमें से निम्न वर्गों में इन इन्हें निम्न वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। सामाजिक और आर्थिक समानता को बढ़ावा देने वाले सिद्धांत। राज्य सुनिश्चित करेगा, क्या राज्य सुनिश्चित करता है कि आजीविका की समुचित साधन, जो आजीविका है रोज के लिए, मतलब जो नौकरी है कामकाज है, तो वो उनके लिए समुचित साधन होना चाहिए। उस भौतिक संसाधनों का उचित वितरण, स्त्री व पुरुष के लिए समान कार्य के लिए समान वेतन, चौदह वर्ष की तक के बच्चों के लिए निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा, बच्चों, महिलाओं व पुरुषों की पोषण से सुरक्षा। <clears throat> अब सबको क्या है कि पोषण के लिए उनको अगर स्त्री और पुरुष अगर समा एक जैसा काम कर रहे हैं तो उन्हें एक जैसा वेतन देने के लिए, चौदह साल के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने के लिए ये सारा अभियान इन्होंने इसके अंदर चलाया। गांधीवादी सिद्धांत अहिंसक समाज व्यवस्था को बढ़ावा देना, सभी वर्गों का कल्याण तथा मादक पदार्थों का निषेध, गौर गौर अच्छा आदि मानते थे वो। अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा के संबंधित पड़ोसी देशों के साथ मित्रपूर्ण संबंध तथा अंतर्राष्ट्रीय विवादों का निपटारा आपसी उचित समझौता तथा <clears throat> मध्यस्थ कर, से करना। कह अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर सुरक्षा और शांति बनाए रखना, पड़ोसी देशों के साथ मित्रतापूर्ण संबंध रखना, अंतर्राष्ट्रीय विवादों का निपटारा आपसी बातचीत समझौता मध्यस्थ करने से करना। अन्य सिद्धांत इसमें शामिल हैं ऐतिहासिक स्मारकों की रक्षा, वन व वन्य प्राणियों की रक्षा, सभी नागरिकों के लिए समान नागरिकता होती है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत और मौलिक अधिकारों में संबंध। कह रहा है कि नीति निर्देशक सिद्धांत और मौलिक अधिकारों में क्या संबंध है। नीति निर्देशक सिद्धांत का उद्देश्य भारत को एक लोक कल्याणी राज्य के रूप में स्थापित करना है। मौलिक अधिकार अधिकारों का उद्देश्य भारत को एक उदारवादी राजनीतिक लोकतंत्र के रूप में प्रतिस्थापित करना है। इन दोनों के बीच <clears throat> क्या अन्य अंतर इस प्रकार हैं, जैसे कि प्रथम अंतर है नीति निर्देशक सिद्धांत न्याय संगत नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार न्याय संगत हैं। दूसरा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत राज्य को नीति निर्माण के संबंध में दिए गए हैं। कुछ निर्देश या दिशा निर्देश है जिन्हें राज्य को कल्याणकारी राज्य के उद्देश्य में प्राप्त करने के लिए क्रियान्वित जानकारी है। मौलिक मौलिक अधिकार संविधान द्वारा सुनिश्चित है तथा राज्य सभी नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करने के लिए बाध्य है।
नीति निदेशक सिद्धांत मौलिक अधिकारों के भिन्न हैं, किंतु दोनों एक दूसरे के पूरक भी हैं, क्योंकि संविधान के आदर्शों को प्राप्त करने के लिए दोनों आवश्यक हैं। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का क्रियान्वयन। सर्व शिक्षा अभियान भारत सरकार का एक विशाल कार्यक्रम देश के सभी राज्यों में लागू किया जा रहा है। इसी तरह तरह से शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 नीति निदेशक सिद्धांतों को क्रियान्वित करने की दिशा में सरकार द्वारा उठाया गया गंभीर कदम है। कह रहा कि जो <clears throat> सर्व शिक्षा अभियान है 2009 में इस पर बहुत बड़ा कदम उठाया गया ताकि सभी लोगों को शिक्षा प्राप्त हो सके। सामान्य कार्य के लिए समान वेतन सुनिश्चित किया जा चुका है। पांचवी पंचायती राज्य को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। केंद्रीय और राज्य सरकार इन सिद्धांतों को लागू करती रही, लेकिन अभी भी काफ़ी कुछ समय <clears throat> कुछ करना बाकी है। कह रहे कि सिद्धांतों को लागू करने से नहीं हुआ है, इसके बाद भी बहुत कुछ अभी कार्य करने को बाकी है। तो यहाँ तक था आपका ये चैप्टर, इसी के साथ ये चैप्टर ख़त्म होता है। कुछ क्वेश्चन है? Okay, thank you students.